नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन तिवारी और आप देख रहे हैं jyotish mantraa। सर्वप्रथम आप सभी लोगों को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज का जो अंक है वो शिक्षक दिवस स्पेशल है। तो मैं सबसे पहले गुरु के सम्मान में एक चौपाई बोलना चाहता हूं जो कि रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने लिखी है। चौपाई इस प्रकार है: गुरु के बचन प्रतीत न जेही, सपने हूं सुगम न सुख सिद्धि तेही। इसका अर्थ है कि जिस इंसान को अपने गुरु के वचन में, यानी जिसको अपने गुरु पर ही विश्वास नहीं होता है, उसको सफलता या सुख सपने में भी प्राप्त नहीं हो सकते। तो चलिए इसी विचारों के साथ शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। दुनिया में ऐसा कौन व्यक्ति है जो सफल नहीं बनना चाहता? हर व्यक्ति अपने जीवन में सफल बनना चाहता है और इस सफलता को प्राप्त करने के लिए वो अपने पूरे जीवन भर अनवरत अथक प्रयास करता रहता है अपनी सफलता को प्राप्त करने के लिए, क्योंकि अपनी मेहनत से प्राप्त हुई सफलता का आनंद ही कुछ और होता है। और वैसे भी किसी ने कहा है, ये हम सब लोग जानते हैं कि सफल व्यक्ति को ही लोग अपना आदर्श मानते हैं। मतलब अगर आप एक सफल व्यक्ति हैं तो ही लोग आपको फॉलो करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। तो चलिए हम जानते हैं कि एक व्यक्ति में वो कौन से गुण होना चाहिए जिसके थ्रू वो सफलता की सीढ़ी चढ़ता ही जाए, अपने सफलता के मार्ग पर, अपने सफलता के पथ पर अग्रसर होता ही जाए। ऐसी कौन सी खूबियां हैं, ऐसी कौन सी अच्छी बात होनी चाहिए एक व्यक्ति के अंदर जिससे वो सफल बन सके। तो इसमें सबसे पहली जो चीज़ होनी चाहिए वो होनी चाहिए पॉजिटिव एटीट्यूड, या कह सकते हैं कि पॉजिटिव माइंडसेट। अगर किसी व्यक्ति के अंदर सकारात्मक सोच है तो वो अपनी सफलता के मार्ग पर अग्रसर होता ही रहेगा। यानी सबसे पहली चीज़ क्या चाहिए? पॉजिटिव माइंडसेट, या कह सकते हैं पॉजिटिव एटीट्यूड या सकारात्मक सोच। दूसरी चीज़ होनी चाहिए हाई थिंकिंग या हाई एम, जिसको हम हिंदी में कह सकते हैं उच्च विचार। अगर इंसान अपना विचार उच्च रखे, अपनी थिंकिंग को हाई रखे, तो उसके मार्ग में आने वाली छोटी-छोटी जो परेशानी है उसको तो वो यूं ही सॉल्व कर सकता है। यानी अगर आपकी सोच हाई है, अगर आपकी सोच जो उच्च है, तो जो छोटी-छोटी प्रॉब्लम है जो आपके मार्ग में आने वाली है उसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो, उसे आसानी से पार कर सकते हो। तो दूसरी बात क्या हुई? High thinking. तीसरा पॉइंट है always think about your aim और गोल। मतलब आप अपना जो उद्देश्य है, आप अपना जो आपने लक्ष्य तय कर रखा है उसके बारे में हमेशा आपको सोचना चाहिए। उसके बारे ऐसा नहीं कि गोल सेट कर दिया और भूल गए, ऐसा नहीं, हर बार उसको अपने मन में लगातार उस चलता रहना चाहिए कि अच्छा है मुझे ये प्राप्त करना है, मुझे ये अचीव करना है। तो अगर आप इस प्रकार का माइंडसेट रखोगे कि आपका जो गोल है वो हमेशा आपके दिमाग में अगर रहेगा तो आप उसके प्रति, आप उसके लिए कुछ न कुछ करते रहोगे। इसलिए तीसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो है always think about your goal.
चौथा पॉइंट है do your work with confidence and honesty. मतलब आपको अपना कार्य पूरी ईमानदारी और आत्मविश्वास से करना चाहिए। जो भी व्यक्ति अपना कार्य पूरी ईमानदारी और आत्मविश्वास से करता है उसको सफलता अवश्य मिलती है। पांचवा, be confident for our success. मतलब हमेशा हमें अपनी सफलता के लिए पूरी तरह से दृढ़ निश्चय होना चाहिए, अपने अपने अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए कि ये सफलता हमें मिलकर ही रहेगी, अवश्य मिलेगी, क्योंकि हम इतनी मेहनत कर रहे हैं तो सफलता तो मिलेगी। ये आपकी सोच होना चाहिए। अगर आपकी ये सोच है तो आपके मार्ग में आने वाली सारी दुविधाएं दूर हो जाएगी और आप एक सफल व्यक्ति बन पाएंगे। Sixth point, choose right path for your success. मतलब हमें हमारी सफलता को प्राप्त करने के लिए सही मार्ग को ही चुनना चाहिए। ये नहीं कि शॉर्टकट कभी नहीं अपनाना चाहिए। अगर आपने अपना रास्ता सही रखा तो आपको एक न एक दिन सफलता जरूर मिलेगी। हो सकता है कभी-कभी वो सफलता लेट हो जाए, देर से मिले, लेकिन मिलेगी जरूर अगर आपने सही मार्ग को अपनाया तो। Seventh point, patience for success. होता क्या, बहुत लोग ऐसे होते हैं कि अगर उनको जल्दी से सफलता नहीं मिलती तो वो हार जाते हैं, या ये कह सकते हैं कि वो सोचते हैं कि अब मुझे सफलता नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं है, आपको अपनी सफलता प्राप्त करने के लिए पेशेंस को रखना ज़रूरी है, धैर्य को रखना ज़रूरी है। अगर आप धैर्य रख के रुचि और लगन के साथ अगर आप अपना कार्य करेंगे, अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे, तो वो लक्ष्य अवश्य प्राप्त होगा, वो गोल आप अवश्य ही अचीव कर पाओगे। आठवां पॉइंट, बहुत ही ज़रूरी पॉइंट, बूस्ट योरसेल्फ। आपको मेहनत करने के लिए या किसी भी सफलता को प्राप्त करने के लिए या किसी भी अचीवमेंट को हासिल करने के लिए आपको, आपको अपने आप को लगातार बूस्ट करना पड़ेगा, अपने आप को प्रोत्साहित करना पड़ेगा, तभी जाके आप उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए प्रयास कर पाओगे। अगर आप अपने आप को ही प्रोत्साहित नहीं करोगे तो आप एक दिन ऐसा आएगा कि आप सोचोगे अब ये मुझसे नहीं बनेगा और आप उस काम को छोड़ दोगे। तो please boost yourself. Ninth point, ये भी बहुत ज़रूरी पॉइंट है कि don't worry about your failure. आपको अपने फेलियर से, यानी कि आपको अपनी असफलता से कभी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि असफलता के बाद सफलता जब मिलती है तो इंसान को बहुत ज़्यादा खुशी होती है। इसलिए मान लीजिए आप एक दो बार के अटेम्प्ट में किसी चीज़ को अचीव नहीं कर पाए, कोई बात नहीं, आप फिर से अटेम्प्ट करिए, एक न एक दिन ऐसे ज़रूर आएगा जब आप उस चीज़ को अचीव कर पाओगे। इसलिए don't worry about your failure. And last point, always remember that your success is inspiration for the others. मतलब आपकी जो सफलता है दूसरे के लिए प्रेरणा बन सकती है, आप एक प्रेरणा स्रोत बन सकते हैं। इसलिए आपको अपनी मेहनत, आपको अपना जो काम है बहुत लगन के साथ, बहुत ही ईमानदारी के साथ करते रहना चाहिए, क्योंकि जब आप एक सफल व्यक्ति बनेंगे तो लोग आपके पीछे होंगे, मतलब आपको फॉलो करेंगे, और आपकी शख्सियत या आपकी जो पर्सनालिटी है वो दूसरों के लिए एक प्रेरणा का काम करेगी, एक प्रेरणा स्रोत बन जाएगी।
तो ये 10 पॉइंट थे जो अगर किसी व्यक्ति के अंदर है या फिर कोई व्यक्ति इन 10 पॉइंट को अपने अंदर उतारता है तो 100% एक दिन सफल व्यक्ति जरूर बनेगा। अंत में मैं सभी स्टूडेंट को शिक्षक की तरफ से एक बात बोलना चाहता हूँ कि कुछ काम करो, कुछ काम करो। काम से मेरा मतलब है पढ़ाई, क्योंकि एक स्टूडेंट का काम पढ़ाई ही होता है, इसलिए मैं यहाँ पे पढ़ाई को काम बोल रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ काम करो, कुछ काम करो, मत शिक्षक का अपमान करो, शिक्षक तो ज्ञान की गंगा है, जितना चाहे स्नान करो। आशा करता हूँ कि ये जो मैंने आज बताया है वो आपको अपने जीवन में सफलता के मार्ग को प्रशस्त करेगा। यही कामना के साथ आप सभी लोगों का धन्यवाद। जय हिंद।